क्या न क्योटने यह हैं तो यह स्योग चाते हैं उसमें हम उसमें वहारी महाराज है मुख्यमंत्री उत्ता प्रदेश के सद्लडर सूव इस райग के करूmore और एक संदेज आए प्रदेश के मुसलमानों को पूरे प्रदेशके मुसलमान जो है और भगवे से परेम करता है नफुरत नहीं करता है और ये ये भी अलग है हमारे जगाने का कि मुस्लिम समाज 2024 में भारी तादाज में योगी जी की साथ आए कि योगी जी जो है किसी घरम के खिलाफ नहीं है सिर्म आफ्याओं के खिलाफ है गुंडों के खिलाफ है कि यह नब्लाग करीब की प्रोपर्टि जो हम आईद्धा के नाम दान करेंगे और योगी जी को देंगे कामई है किसमा पुरी में हैं और यहां योगंदर पुरी में हैं वे सब हम अपने योगी जी को देंगे अपने इद की नमाज में जो भगवा जो हमने कपड़े पहने थे वो एक संदेश देने का मकसद था कि पूरे देश में एक संदेश जाए कि योगी जी का जो भगवा कपड़े हैं भगवा जो रंग है वो किसी विसेश धर्म के खिलाफ नहीं हैं ना मुसल्मानों के खिलाफ है ना हिंदों के खिलाफ है सिर्फ भगवा जो है गुंडों के खिलाफ है और यह भगवा जो है उत्तर प्रदेश को एक विसेश राज्ये बनाना चाहता है जो भारत के इतियास में एक इतियास बन जाए कि एक महराज ये जो देश को उँचे स्थान पर ले गए इसुह एक और एक मुह्बत का पर्टी के सही मायनों से राम राज्य लाएने जाते हैं तो यही होगा कि मुसल्मानों को बें आगे बढ़ना होगा और हिंदों को आगे बढ़ना होगा तह को गलह लगाना होगा योगी मुदी जी के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ इसी तरह देश की तरक्की करते रहें और इसी तरह माफ्याओं के खिलाफ कार्य करते रहें पूरे परदेश का मुस्लिम समाज आपके साथ है और हम भी अलग जगाने का काम कर रहे हैं पंदरा मार्स पंदरा मैं से हम घर घर जाके ये संदेश देंगे लोगों को अपने मुस्लिम समाज में कि योगी जी के साथ आएं और योगी के साथ दोस्ती का हद बढ़ाएं योगी जी मुस्लिम समाज के साथ हैं पूर्ण डूर्फ से साथ है खिलाव नहीं है मुस्मानों के